नमस्ति, खेड़ी कर होम मेंड में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लाए हैं इमली के सूप की रेसिपी ये बहुत ही टिस्टी तो लगता ही है साथी या गर्मी में लू से बचाने में भी बहुत ही मदददार है तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं इमली का सूप बनाने के लिए हमने ली है सो ग्राम इमली जिसे हमने एक घंटे पहले पानी में भीगो दिया था सो ग्राम ही हमने गुड़ लिया है इसे भी हमने पानी में भीगो दिया था एक घंटे पहले आदा चम्मज जीरा लिया है दो चमबच घी और एक चोथाई चमबच नमक इसका रस निकाल लेंगे इमलीक हमने अच्छे से रस निकाल लेया है अब हम बच्चे हुए इमलीक के पल्प को फिर से बरतन में डालकर थोड़ा सा पानी मिक्स करके फिर से एक बार हादों से मेश करके बचा हुआ रस भी निकाल लेंगे अब बादे भानि डाला है, तुछा से अप्राइ नियुद पानी डालें तीज भीचमाशना, पानी डालें तो ते रसे फिर बादे सेटे मेश कर लेए तो अब हम बादे विल्सकी तर अब आप यहाद लें तो यह देखिए इंबले काम ने पूरा रास निकाल लिया है अब इसी तरीके से हम गुड़ के पानी को भी छान लेंगे इसके लिए हम वही चन्नी का यूज़ कर रहे हैं अब इसमें इस गुड़ को पानी को डाल देते हैं ताकि अकर कोई गंदगी होगी तो वह चन्नी पर बेट जाएगे गुड़ को भी हमने चान लिया है अब हम एक कड़ाई गरम करने रखेंगे कड़े को हमने गरम करने रख दिया है कड़ाई हमारी गरम हो गई है अब हम इसमें घी डालेंगे गी के गरम होने पर हम इसमें जीरा डाल दिया है अब हम जीरे को थोड़ा सा पकने देंगे अब हम गी में इमली और गुड़ का पानी डालेंगे इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें नमक डालेंगे और लगबग 2 मिनिट तक इस पानी को हम पकने देंगे इस पर सूप को पकते हुए लगबग 5 निट हो चुके हैं अब हम गेज बंद कर देंगे इसमें एक बॉइल आ चुका है सूप हमारा बिल्कुल रेडी है अब हम गेज बंद कर देंगे इसे सर्विंग बाल में निकाल लेंगे यह देखिए हमारा हल्दी और टेस्टी इमली का सूप बनकर बिल्कुल तयार है आप इसे एसे ही पीबी सकते हैं और इसे चावल के साथ भी खाया जा तो यह बहुत ही टेस्टी लगता है तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजेगा और अगर आपको हमाई रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथी बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमाई लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें धन्यवाद आपका दिन शुब रहें